हर हर महादेव, जय माता रानी। दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल ShantiGanga. दोस्तों, इस साल 13 अक्टूबर को करवा चौथ का व्रत रखा जाएगा। सुहागिन महिलाओं के लिए करवा चौथ व्रत का विशेष महत्व होता है। इस दिन महिलाएं अपने पति की लंबी उम्र और सुखी जीवन की कामना के साथ निर्जला व्रत रखती हैं। दिन भर व्रत रहने के बाद रात में चौथ का चांद देखने के बाद छलनी में पति का चेहरा देखकर ही महिलाएं व्रत का पारण करती हैं। वहीं पूजा समाप्त होने के बाद प्रेम जताने के लिए पति अपनी पत्नी को गिफ्ट देते हैं। ऐसे में यदि आप भी अपनी पत्नी को गिफ्ट देने के बारे में सोच रहे हैं दोस्तों, तो इस बार राशि के अनुसार गिफ्ट खरीदिए। ज्योतिष शास्त्र में मान्यता है कि राशि के अनुसार खरीदा गया गिफ्ट साल भर शुभ फल देता है। मेष राशि, यदि आपकी पत्नी की राशि मेष है तो उन्हें सोने के आभूषण, लाल रंग के कपड़े या इत्र गिफ्ट में दें दे सकते हैं। साथ ही उन्हें मूंगे के गहने जैसे अंगूठी और नेकलेस भी दे सकते हैं। दोस्तों, ज्योतिष के अनुसार वृषभ राशि के स्वामी शुक्र और दाम्पत्य जीवन के कारक मंगल हैं। ऐसे में यदि आपकी पत्नी की राशि वृषभ है तो आप उन्हें लाल रंग की साड़ी या फिर अन्य कपड़े और लाल रंग के गहने भी गिफ्ट में दे सकते हैं। दोस्तों, ज्योतिष के अनुसार मिथुन राशि के स्वामी बुध हैं और दाम्पत्य जीवन के कारक ग्रह मंगल हैं। ऐसे में पत्नी को पीले रंग के कपड़े, सोने के आभूषण, धार्मिक वस्तु या फिर पीले रंग की मिठाई भी आप गिफ्ट में दे सकते हैं। दोस्तों, कर्क राशि के स्वामी चंद्रदेव हैं। ऐसे में यदि आपकी पत्नी कर्क राशि की है तो उन्हें चांदी या मोती से संबंधित कोई गिफ्ट आप दे सकते हैं। ज्योतिष के अनुसार सिंह राशि के स्वामी सूर्यदेव हैं। ऐसे में सिंह राशि की महिलाओं को जूते, चप्पल, गोल्डन कलर की साड़ी, घड़ी या तांबे से बनी कोई चीज़ गिफ्ट में दे सकते हैं। दोस्तों, कन्या राशि के स्वामी राजकुमार बुध माने जाते हैं। ऐसे में यदि आपकी पत्नी की राशि कन्या है तो आपको हरे रंग के कपड़े, कोई सजावटी चीज़ या हरे रंग की चूड़ियाँ गिफ्ट में देनी चाहिए। तुला राशि के स्वामी शुक्र है। ऐसे में इस राशि की पत्नी को गुलाबी या बादामी रंग का कोई उपहार देना चाहिए और आप चाहे तो उन्हें गुलाबी रंग की साड़ी, गुलाबी रत्नों का हार भी गिफ्ट में दे सकते हैं। दोस्तों, वृश्चिक वृश्चिक राशि का स्वामी मंगल है। ऐसे में आप अपनी पत्नी को लाल या पीले रंग का कोई भी उपहार दे सकते हैं। धनु राशि के स्वामी बृहस्पति हैं। बृहस्पति का शुभ रंग पीला होता है। ऐसे में आप अपनी पत्नी को पीले रंग के वस्त्र या कोई भी पीले रंग का गिफ्ट दे सकते हैं। दोस्तों, मकर राशि के स्वामी शनिदेव हैं और शनि का प्रिय रंग काला माना गया है, लेकिन करवा चौथ के दिन काले रंग का इस्तेमाल करना शुभ नहीं होता, इसलिए इस दिन आप अपनी पत्नी को मैरून रंग की चीज़ें गिफ्ट कर सकते हैं। दोस्तों, कुंभ राशि के भी स्वामी शनि हैं। ऐसे में आप अपनी पत्नी को मैरून या नीले रंग के वस्त्र या सोने के गहने गिफ्ट कर सकते हैं। मीन राशि के स्वामी बृहस्पति देव है दोस्तों, और बृहस्पति का शुभ रंग पीला होता है। ऐसे में आप अपनी पत्नी को पीले रंग के गिफ्ट दे सकते हैं। दोस्तों, इस करवा चौथ पर आप अपनी पत्नी को इस तरह के गिफ्ट दीजिए और आपका जीवन सुखमय रहेगा और आपकी पत्नी भी आपसे खुश रहेगी। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अच्छी लगी हो, जानकारी अच्छी लगी हो तो अपने मित्रों, अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिए।